अमेरिका के राष्ट्रपती डॉनल्ड ट्रम्प अक्सर सोशल मीडिया पर ट्रोल होते हैं इस बार मजाक उड़ाया है वाइट हाउस के पूर फोटाग्रफर ने पूर वाइट हाउस फोटाग्रफर पीट सूजा अपनी फोटाग्रफी से कई बार नोगों का दिल जीत चुके हैं लेकिन साथ ही वे अपनी तश्वीरों को अपलोट करने की उम्दा टाइमिंग के लिए भी जाने जाते हैं 2015 गरतंत्र दिवस के मौके पर बराक उबामा के साथ उनके फोटाग्रफर पीट सूजा भारत आये थे उस वक्त उन्होंने कई तस्वीरे क्लिक की थी जिसमें एक चलती बुलेट बाइट पर बीएस एफ के जवान सल्यूट के साथ खड़ा है अब आपको बताते हैं कि सूजा ने ये फोटो इस वक्त क्यों अप्लोड की दरसल इन दिनों अमेरिका में मिलिटरी परेड को लेकर बहस चल रही है डॉनल्ड टरम चाहते हैं कि वाशिंग्टन में भी एक विशाल मिलिटरी परेड का आयोजन किया जाए लेकिन डेमोक्रेटिक पार्टी समित ज्यादा तर अमेरिकी लोग भी ऐसा कोई परेड नहीं चाहते हैं इस बीच सूजा ने मौका देखकर फोटो अप्लोड कर दी और लिखा आई लव परेड इंडिया 2015 बतादे कि ये फोटो अप्लोड करने के बाद अमेरिकी लोगों ने कमेंट कर ट्रम्प के बहुत मजे लिए हैं पीट सूजा ने 8 साल तक बराक उबामा का रयाले के दौरान फोटोज क्लिक की हैं और कई बार अपने सोशल मीडिया प्लैट्फॉर्म पर अप्लोड किया है और बहुत बार पुरानी तस्वीरों के माध्यम से ट्रम्प या उनकी सरकार की चुटकी लेते रहे हैं तेश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सबस्क्राइब करना ना भूले